नमस्कार दोस्तों, इस सेशन में हम भारतीय राज्य व्यवस्था का वीकली करंट अफेयर डिस्कस करने वाले हैं। ये हमारा वीकली करंट अफेयर डिस्कशन का वीकली शेड्यूल, ये है हमारा जीएस की लाइव क्लासेस का डेली का शेड्यूल। शाम को तीन बजे से पाँच बजे तक स्टेट PCS की लाइव क्लासेस चलती हैं और शाम को छः बजे से आठ बजे तक UPSC की लाइव क्लासेस चलती हैं। आइए देख लेते हैं हमारा आज का Agenda क्या है, हम कौन-कौन से टॉपिक डिस्कस करेंगे। पहला टॉपिक होगा टिप्पणी करने का अधिकार, right to comment. दूसरा है मरम्मत का अधिकार, right to repair, और ला, LiFE movement, इसके साथ में ही डिस्कस करेंगे। LiFE movement क्या है, ये इंपॉर्टेंट है। और CPGRAMS ये क्या है इसके बारे में देखेंगे, और बाल श्रम से रिलेटेड अभी कुछ आंकड़े आए हैं इनके बारे में देखेंगे। तो आइए हम अपने आज के पहले टॉपिक पर चलते हैं। हमारा आज का पहला टॉपिक है right to comment on social media, टिप्पणी करने का अधिकार। टिप्पणी करने का अधिकार यह इस किस केस से रिलेटेड है? ये एक न्यूज लॉन्ड्री एक वेबसाइट है, ये इन लोग फैक्ट चेकिंग का काम करते हैं ऐसा कहा जाता है। इससे संबंधित यह केस, इस इससे संबंधित केस में यह निर्णय आया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि सोशल मीडिया पर टिप्पणी करने का अधिकार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद उन्नीस एक आ के अंतर्गत आता है। सोशल मीडिया पे जो आप कमेंट करते हैं, जैसे आप इस वीडियो पे जो कमेंट करेंगे वह आपकी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्गत आएगा, और वह है अनुच्छेद उन्नीस एक ए, अनुच्छेद उन्नीस एक ए के अंतर्गत आता है आपका कमेंट करने का अधिकार। इसको कंफ्यूज मत होइएगा, इक्कीस वगैरह नहीं है, ये प्री में कंफ्यूज कर सकता है कि इक्कीस के अंतर्गत आता है, क्योंकि अनुच्छेद 21 में बहुत सारे अधिकार इंक्लूड किए गए हैं, इसलिए इससे कंफ्यूज कर सकता है। आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको डटे रहना है उन्नीस एक ए पे। सोशल मीडिया पर कमेंट करने का अधिकार उन्नीस एक ए के अंतर्गत आता है। दूसरों के द्वारा बनाए गए प्रोग्राम की भी आलोचना करने का अधिकार है। ये ये नहीं कि आप सिर्फ अपने ही द्वारा बनाए गए प्रोग्राम या अपनी कंपनी के द्वारा बनाए गए प्रोग्राम पर ही टिप्पणी कर सकते हैं। आप किसी के भी, जैसे ये मेरा एक वीडियो लेक्चर है, इस पे आप अपना आलोचना भी कर सकते हैं, इसमें क्या सही है क्या गलत, आप इसमें आलोचना कर सकते हैं। और ये किसी भी प्रसारणकर्ता को अधिकार है, कोई भी प्रसारणकर्ता या कि ब्रॉडकास्टर किसी की भी आलोचना कर सकता है, लेकिन वह संविधान के दायरे में होना चाहिए।
और इसमें तीसरा पॉइंट सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि टिप्पणी करने के अधिकार में युक्त युक्त प्रतिबंध होगा। इसमें युक्त युक्त प्रतिबंध होगा जो कि संविधान के दायरे में होगा। अब ये युक्त युक्त प्रतिबंध का मतलब क्या है? इसका मतलब है कि अगर कोई आप ऐसा कमेंट करते हैं जिससे राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरा हो या कानून व्यवस्था बिगड़ने का भय हो या किसी की मान हानि होती हो, ऐसे कमेंट को स्वीकार नहीं किया जाएगा, उन पे प्रतिबंध लगाया जाएगा। वही है युक्त युक्त प्रतिबंध। और ये न्यूज़ लॉन्ड्री पे यही केस था, क्या वो कानून व्यवस्था को भंग करने के लिए कोई भी टिप्पणी कर रहे हैं, इस चीज़ से रिलेटेड केस था, इसलिए इसको मैंने डिस्कस किया। ये अभी आर्टिकल आया था right to comment on social media, ये आप याद रखिएगा, यह उन्नीस एक आ के अंतर्गत आता है। आइए हम चलते हैं आज के अपने दूसरे टॉपिक पर, right to repair, मरम्मत का अधिकार, मरम्मत करवाने का अधिकार, यह right to repair. यह यूरोपियन यूनियन वगैरह में ज़्यादा चर्चा है, वहाँ लागू भी हो गया है। अभी अपने यहाँ फ्रेमवर्क तैयार हो रहा है, हम लोग उनसे हर काम में पीछे ही रहते हैं, लेकिन अब धीरे-धीरे प्रोग्रेस हो रही है। यह न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि उपभोक्ता मामले के विभाग ने right to repair पर एक व्यापक फ्रेमवर्क तैयार करने की योजना बनाई है और इसका उद्देश्य होगा सतत उपभोग के माध्यम से LiFE movement. अब इसको आगे चर्चा करेंगे क्या है LiFE movement. LiFE movement पर बल देना है सतत उपभोग के माध्यम से। अभी सतत उपभोग का मतलब क्या है? इसका मतलब है कि किसी भी चीज़ को ऐसे यूज करना कि आपकी आगे आने वाली पीढ़ियां भी उसका उपयोग कर सकें। एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे मोबाइल में लिथियम आयन की बैटरी चलती है, सभी मोबाइल में लगभग लिथियम आयन की बैटरी आ रही है। अब हम इसका इतना ज़्यादा कंजम्पशन कर दें कि अर्थ से लिथियम ही ख़त्म कर दें, हम पूरा ख़त्म कर दें लिथियम, एक भी ना बचे, तो आगे आने वाली पीढ़ियों के लिए लिथियम की अवेलेबिलिटी नहीं रहेगी, तो यह सतत उपयोग नहीं होगा। लेकिन अगर हम इसको ऐसे उपयोग करें, यूज करें और रीयूज करें उसी को, तो आगे आने वाली पीढ़ियों तक भी ये चीज़ें पहुंच सकेंगी। उसे ही हम सतत उपभोग कहते हैं। इसकी सतत उपभोग के माध्यम से LiFE movement पर बल देना है right to repair जो फ्रेमवर्क तैयार किया जा रहा है उसका उद्देश्य। अब इसमें कौन-कौन सेक्टर शामिल होंगे, मतलब किस-किस सेक्टर के अगेंस्ट उपभोक्ता को right to repair का अधिकार दिया जाएगा। इसमें जो कंपनी मोबाइल बनाती हैं, लैपटॉप या टैबलेट, टैबलेट खाने वाला नहीं, टैबलेट जैसे आईपैड वगैरह हो गया, आईपैड, सैमसंग का टैब हो गया, ये सारी चीज़ें जो कंपनी बनाती हैं उनको प्रोडक्ट उपलब्ध करवाना पड़ेगा जो भी रिपेयर से रिलेटेड होंगे। कृषि उपकरण बनाने वाली कंपनी पे ये फ्रेमवर्क लागू होगा और ऑटोमोबाइल या ऑटोमोबाइल के जो पार्ट्स बनाते हैं, ऑटो पार्ट्स बनाते हैं, उन पे ये लागू होगा। और उपभोक्ता वस्तुएं, जो भी अन्य उपभोक्ता वस्तुएं आदि हैं, उन पे भी right to repair जो फ्रेमवर्क तैयार हो रहा है, इसके द्वारा जो नियम बनेंगे वह लागू होंगे। मोबाइल, लैपटॉप, टैबलेट, कृषि उपकरण बनाने वाली कंपनियों पे, ऑटोमोबाइल या ऑटोमोबाइल पार्ट्स बनाने वाली कंपनियों पे और उपभोक्ता वस्तुएं बनाने वाली कंपनियों पे। अब ये जो right to repair आंदोलन है, यह निर्माताओं से प्रमाणिक पुर्जे उपलब्ध करवाने की मांग करता है। मतलब कंपनी उनका ऑथराइज्ड अपने पार्ट्स अवेलेबल करवाएगी, जो भी जो भी जैसे मोबाइल आपने ख़रीदा, मान लेते हैं कि आपने सैमसंग का मोबाइल ख़रीदा, अब उसका माइक ख़राब हो गया, तो सैमसंग कंपनी आपको माइक उपलब्ध करवाएगी, माइक उपलब्ध करवाएगी और आप उसे किसी भी वर्कशॉप पर अपने उपकरण की मरम्मत करवा सकते हैं। आपको ये मजबूर नहीं किया जाए जा सकता कि आप सैमसंग के स्टोर पर ही उसको, सर्विस सेंटर पर ही आप उसको उसका मरम्मत करवाइए या कि उसको रिपेयर करवाइए। वो आपको पुर्जे यानी कि उसके जो पार्ट्स, ज़रूरी पार्ट्स होंगे वो अवेलेबल करवा देगी। आप चाहे जहां जिस भी वर्कशॉप पे जाके मरम्मत करवाएं, इसमें सैमसंग का वर्कशॉप भी इंक्लूड होगा। ऐसा नहीं कि आप वहां नहीं करवा सकते, लेकिन आप फ्री हैं, उसके अलावा भी आपको ऑप्शन दिए जा रहे हैं right to repair के द्वारा। अब right to repair को अमेरिका, ब्रिटेन और यूरोपीय यूनियन सहित कई देशों में मान्यता दे दी गई। पूरे यूरोपीय यूनियन में right to repair को मान्यता दे दी गई है। इसके अनुसार क्या कहा गया कि जैसे मोबाइल कंपनियां हैं, वह अगले दस साल के लिए आपको पार्ट्स, जो भी पार्ट्स ख़राब होंगे वह उपलब्ध करवाएंगी और आप किसी भी सेकंड मैकेनिक के पास जाके या कि जो भी उसको सुधारने वाला होगा उसके पास जाके उसको बनवा सकेंगे। दस साल तक बॉन्ड होगा कंपनी के लिए। अब ये है क्या, right to repair है क्या, इसके बारे में जानते हैं, ये क्यों ज़रूरी है। वर्तमान में उपकरण योजनाबद्ध अप्रचलन की संस्कृति के तहत बाजार में लाए जाते हैं। यह योजनाबद्ध अप्रचलन क्या है, इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे आप एक मोबाइल लेते हैं, आप एक मोबाइल खरीदते हैं, अब इस मोबाइल को एक साल बाद इसमें सॉफ्टवेयर अपडेट आता है, सॉफ्टवेयर अपडेट आता है और ये मोबाइल स्लो डाउन हो जाता है, ये मोबाइल स्लो डाउन हो जाता है। तो आप इसे तंग आके दो साल बाद फिर न्यू मोबाइल परचेज करेंगे, नया मोबाइल ले लेंगे। यह होता है योजनाबद्ध अप्रचलन की टेक्निक। कंपनियां क्या करती हैं कि किसी भी प्रोडक्ट को इस हिसाब से डिज़ाइन करती हैं कि वह साल दो साल बाद अपनी प्रोडक्टिविटी डाउन कर दे, तो आपको नया प्रोडक्ट लेना पड़ेगा। और वो उसी जैसे इसमें सबसे फेमस कौन है, एप्पल का। एप्पल कुछ नया ज़्यादा बहुत ज़्यादा इनोवेट नहीं करता है। यह क्या करेगा, एक जैसे आईफोन एक आया, आईफोन आया, अब इसमें इसका प्रो वर्जन आएगा तो क्या करेगा, इसके पिछले वाले वर्जन को स्लो कर देगा, तो लोगों को लगेगा कि नया वाला वर्जन बहुत ज़्यादा तेज़ है। इसको थोड़ा बहुत इसमें इम्प्रूव करता होगा, लेकिन पिछला वर्जन स्लो कर देता है। तो ये सब आता है योजनाबद्ध अप्रचलन की टेक्निक। इस तरह के डिजाइन किए जाते हैं कि एक निश्चित समय के बाद इन्हें बदलना पड़ता है। तो इसके लिए आवश्यक है right to repair की कंपनियां ऐसा उपभोक्ता के साथ ऐसा गेम ना खेलें। और इस इसके दो इसके द्वारा क्या होता है कि पर्यावरण पर अत्यधिक दबाव पड़ता है। जब हम उसको रिपेयर नहीं करवा सकते, सीधे रिप्लेस ही होता है, उसको कोई ना कोई हमको फेंकना पड़ जाता है किसी अपने ख़राब मोबाइल को, या कि फिर किसी और को सस्ते दाम में बेचते हैं, जैसे फ्लिपकार्ट वगैरह ले लेते हैं हमसे सस्ते में, फिर उसको रिपेयर करके वापस कर देते हैं, हमको ही बेच देते हैं सेकंड हैंड मोबाइल के नाम पे। इससे पर्यावरण पर अत्यधिक दबाव पड़ता है, यानी कि जो चीज़ हम 10 साल तक यूज कर सकते थे वो हम 2 साल तक ही यूज कर रहे हैं, उसके बदले में फिर हम 2 साल में नया मोबाइल लेंगे, फिर 2 साल, तो इससे मटेरियल भी यूज होगा और मटेरियल अंततः सीमित है, इससे पर्यावरण पर दबाव बढ़ता है। उपभोक्ता के धन की धन और समय की बचत करेगा, यह आपको बता चुका हूँ। उपकरणों की मरम्मत करने वाली छोटी वर्कशॉप के व्यवसाय को बढ़ावा मिलेगा, ये पॉइंट याद रखिए। छोटी वर्कशॉप जो हुई होंगी, क्योंकि इसमें आज़ादी दी जा रही है कि आप ऑथोराइज्ड, उसी की ऑथोराइज्ड सर्विस सेंटर पे ही ना जाके आप किसी भी सेकंड सर्विस सेंटर पे अपने मोबाइल का या कि किसी भी प्रोडक्ट का रिपेयरिंग करवा सकते हैं। अब इसमें चुनौतियाँ ये हैं कि एप्पल और टेस्ला जैसी कंपनियां कह रही हैं कि इससे कोई तीसरा पक्ष उनकी बौद्धिक संपदा तक पहुंच प्राप्त कर लेगा। बौद्धिक संपदा, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट जो होते हैं, यही बौद्धिक संपदा है, तो इनके तक पहुंच प्राप्त कर लेगा। यानी कि इसमें इनको डर है कि रिवर्स टेक्नोलॉजी, एक रिवर्स टेक्नोलॉजी आपने नाम सुना होगा, जैसे आपको एक मैं पेन एक दे देता हूँ, अब आपको पता नहीं कि पेन कैसे पता कि पेन कैसे बनती है, लेकिन आप इसको रिवर्स करके इसको देख के कि इसमें प्लास्टिक, ये ग्रेड का प्लास्टिक यूज हुआ, ये ग्रेड की इंक यूज हुई, ये इसमें मेटल यूज हुआ, आप उसको रिवर्स टेक्नोलॉजी करके आप खुद बनाना सीख सकते हैं। इस चीज़ का डर है किसमें, right to repair में। बड़ी कंपनियों बड़ी कंपनियां ऐसी आशंका व्यक्त कर रही हैं। और अनुभवहीन लोगों द्वारा मरम्मत करने से उनके उपकरण की सुरक्षा खतरे में पड़ सकती है, ऐसा ये कंपनियां कह रही हैं। अब देखते हैं LiFE आंदोलन क्या है, ये इम्पोर्टेंट है प्री के लिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है LiFE आंदोलन। यह मोदी जी ने 2021 ग्लासगो सम्मेलन में प्रस्तुत किया था, मोदी जी, इसलिए ये इम्पोर्टेंट है LiFE आंदोलन।
यह सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स के दौरान इसको प्रस्तुत किया गया था। इसका विजन एक ऐसी जीवन शैली जीने से है जो हमारे ग्रह के अनुरूप हो और इसे हानि ना पहुंचाए, और जो ऐसी जीवन शैली जो लोग जीते हैं उन्हें प्रो प्लैनेट पीपल कहा जाता है। LiFE आंदोलन ये याद रखिएगा, इसे कॉप ट्वेंटी सिक्स के दौरान ट्वेंटी, ट्वेंटी ट्वेंटी वन में ग्लासगो सम्मेलन में प्रस्तुत किया गया था प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा। और ये LiFE का फुल फॉर्म होता है पर्यावरण के लिए जीवन शैली, पर्यावरण के लिए जीवन शैली, life style for environment, life style for environment. ये एक आंदोलन जारी की चाल, चालू किया गया है नरेंद्र मोदी जी द्वारा, ये याद रखिएगा। आइए अपने अगले टॉपिक पर चलते हैं। CPGRAMS, इसका फुल फॉर्म है केंद्रीय लोक शिकायत निवारण और निगरानी प्रणाली, केंद्रीय लोक शिकायत निवारण और निगरानी प्रणाली, CPGRAMS इसको कहते हैं। यह सभी अनुसूचित भाषाओं में कार्य करने योग्य है। यह प्रणाली जो है यह सभी अनुसूचित भाषाओं में कार्य करने योग्य है। इससे पहले क्या था, यह सिर्फ पांच भाषाओं में उपलब्ध थी, ये सिर्फ पांच भाषाओं को एक्सेप्ट करती थी। अब इसके नाम से स्पष्ट है कि यह केंद्रीय लोक शिकायत निवारण, शिकायत निवारण और निगरानी प्रणाली है। अभी तक क्या होता था कि इसको सिर्फ पांच भाषाओं में ही इसकी शिकायत इसमें दर्ज की जाती थी। अब अनुसूचित भाषा, जितनी भी अनुसूचित भाषाएं हैं, सभी अनुसूचित भाषाएं, कितनी अनुसूचित भाषाएं हैं संविधान में? बाईस अनुसूचित भाषाएं हैं अभी। सभी अनुसूचित भाषाओं में कार्य करने योग्य इसको बनाया गया है CPGRAMS को। यह एक ऑनलाइन मंच है जो नागरिकों के लिए ट्वेंटी फोर बाई सेवन, सेवन उपलब्ध है। ट्वेंटी फोर बाई सेवन उपलब्ध है ये CPGRAMS। इसके माध्यम से सेवा वितरण संबंधित किसी भी विषय पर लोक प्राधिकारियों के समक्ष, लोक प्राधिकारियों के समक्ष अपनी शिकायत दर्ज की जा सकती है किसी भी समय। अब इसमें कोई टाइम बाउंडिंग नहीं है कि आप नौ से पाँच बजे के बीच में ही अपनी शिकायत दर्ज कराने जाइए। आप किसी भी समय अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं क्योंकि यह एक ऑनलाइन मंच है। यह भारत सरकार और राज्य सरकारों के सभी मंत्रालय और विभागों को एक साथ जोड़ता है। इसमें आप किसी भी डिपार्टमेंट से संबंधित शिकायत इसमें आप दर्ज करवा सकते हैं, चाहे वह केंद्र सरकार का डिपार्टमेंट हो या राज्य सरकार के अंतर्गत आता हो। इसमें ये पॉइंट महत्वपूर्ण है, इसको याद रखिएगा।
प्री में ऐसा भी बना सकता है कि CPGRAMS सिर्फ केंद्र सरकार के संबंधित विभागों में ही शिकायत एक्सेप्ट करता है, नहीं, ये केंद्र और राज्य दोनों सरकारों के किसी भी मंत्रालय या उसके विभाग द्वारा, उसके विभाग से संबंधित कोई भी समस्या से वह शिकायत एक्सेप्ट करेगा CPGRAMS. ये याद रखिएगा। इसका पूरा नाम आपको बता चुका हूँ, केंद्रीय लोक शिकायत निवारण और निगरानी प्रणाली। हमारा आज का अगला टॉपिक है बाल श्रम। ये न्यूज में इसलिए है क्योंकि पहली बार एक संसदीय समिति ने राष्ट्रीय बाल श्रम परियोजना की विस्तृत जांच करने की योजना बनाई है और इसमें ये पता चला है कि राष्ट्रीय बाल श्रम परियोजना जो है, नेशनल Child Labour पॉलिसी जो है, sorry programme, national child labour labour programme के लिए बजट की कमी पड़ गई है, इसीलिए यह न्यूज में है। बजट की कमी इसलिए पड़ गई है क्योंकि इसको national child labour labour programme को समग्र शिक्षा अभियान में सम्मिलित कर दिया गया था, उसमें विलय कर दिया गया था, जिसके कारण से राष्ट्रीय बाल श्रम परियोजना के लिए बजट की कमी हो गई है। इस कारण से इसे नया डेटा उपलब्ध नहीं हो पाया है। मतलब अभी पता ही नहीं है कि भारत देश में कितने बाल श्रमिक काम कर रहे हैं, कितने ऐसे बच्चे काम कर रहे हैं या कि अवैध रूप से कितने बच्चे काम कर रहे हैं, इनका कोई डेटा भारत सरकार के पास उपलब्ध नहीं है। यह एक भारत सरकार की नाकामी के रूप में आप इसको कह सकते हैं। लेटेस्ट आंकड़ा अपने पास 2011 की जनगणना का है, यह 11 साल पुराना आंकड़ा है, 10-11 साल पुराना आंकड़ा। इसके अनुसार भारत में ऐसे बच्चे जो जिनकी उम्र 5 से 14 वर्ष के बीच में है, उनकी संख्या 10.1 मिलियन यानी 1 करोड़ से भी अधिक ऐसे बच्चे हैं जिनकी एज 5 से 14 के बीच में है और वह किसी न किसी काम में लगे हुए हैं। कारण क्या है? परिवार पे कर्ज का बोझ, सशस्त्र संघर्ष, उपभोक्तावाद, जबरन जबरन। अब सशस्त्र संघर्ष से कैसे बाल श्रम बढ़ता है, जैसे आप इसको समझ सकते हैं। अभी म्यांमार में म्यांमार में रोहिंग्या विवाद हुआ था, रोहिंग्या सशस्त्र संघर्ष ये एक तरीके से इसको आप कह सकते हैं, इन लोगों को भगाया गया था। इनके जो बच्चे होंगे उन इन लोगों रोहिंग्या लोगों में गरीबी आएगी, फिर बच्चे भी मजदूरी करने पे विवश हो जाएंगे। जबरन श्रम देख सकते हैं देख सकते हैं कि ग्रामीणों में कुछ लोगों को ज़बरदस्ती श्रम के लिए मजबूर किया जाता है, वह जबरन श्रम में आता है। अब देखते हैं बाल श्रम पर संवैधानिक प्रावधान जो एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। अनुच्छेद 21 और अनुच्छेद 45 कहता है कि 6 से 14 वर्ष के सभी बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया जाएगा सरकार द्वारा। अनुच्छेद 21 और अनुच्छेद 45 कहता है 6 से 14 वर्ष, इसमें एज याद रखिएगा। और अनुच्छेद 23 मानव तस्करी और बालात् श्रम पर प्रतिबंध लगाता है। अनुच्छेद 23, अनुच्छेद 24 14 वर्ष से कम के बच्चों को कारखानों, खदानों और खतरनाक रोजगार में लगाने से निषेध करता है।
अब ये खतरनाक रोजगार का मतलब क्या है कि जैसे ऑटोमोबाइल सेक्टर हो गया, जहाँ पे पार्ट्स वगैरह बनते हैं, ये जनरली खतरनाक होते हैं। खदानें हो गई, खदानें हो गई और और कोई भी हैवी कम हैवी मेटल कंपनियां हो गई, वह सभी खतरनाक रोजगार के अंतर्गत आता है और उसे प्रतिबंधित किया जाता है अनुच्छेद 24 के तहत कि खतरनाक रोजगार में 14 वर्ष से कम बच्चों को शामिल नहीं किया जाएगा। और अनुच्छेद उनतालीस कहता है कि राज्य कामकाजी लोगों के स्वास्थ्य और क्षमता तथा बच्चों की नाजुक आयु का शोषण ना हो ऐसे कानून बनाएगा, ऐसे ये सुनिश्चित करेगा। राज्य की ये जिम्मेदारी है यह सुनिश्चित करना कि कामकाजी लोगों के स्वास्थ्य और क्षमता का शोषण ना हो और बच्चों की नाजुक आयु का भी शोषण ना हो। स्वास्थ्य और क्षमता का शोषण का मतलब, जैसे मान लीजिए कि आप किसी कंपनी में जॉब कर रहे हैं, वहाँ पे आठ घंटे की जॉब है, लेकिन अब कंपनी वाला आपको बोले कि यार तुम अच्छे अच्छे खासे हट्टे कट्टे हो, तुमको बारह घंटे जॉब करनी पड़ेगी। अब वो आठ घंटे के लिए आपको बीस हज़ार दे रहा है, अब बारह घंटे के लिए भी बोल रहा है कि बीस हज़ार ही तुमको दूंगा और तुमको काम ज़्यादा करना पड़ेगा। यह है स्वास्थ्य और क्षमता का शोषण। और नाजुक आयु का भी शोषण ना हो, कम एज से चौदह साल से कम के बच्चों का काम में इनको ना लिया जाए, क्योंकि इनको जनरली नॉलेज नहीं होता है कि मुझे कितनी पेमेंट चाहिए, मुझे कितनी पेमेंट चाहिए और कितना काम करना है, तो इनका शोषण ज़्यादा हो जाता है कम आयु के बच्चों का। इस, इसको प्रतिबंधित करता है अनुच्छेद उनतालीस। अनुच्छेद उनतालीस डीपीएसपी के अंतर्गत आता है और यह न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं है। फिर भी राज्य सरकार को यह निर्देशित किया जाता है कि वह अपने लोगों का स्वास्थ्य क्षम स्वास्थ्य और क्षमता का उसका शोषण ना होने दे। ये पांच अनुच्छेद हैं टोटल जो बाल श्रम से संबंधित हैं। इक्कीस एक ए, अनुच्छेद पैंतालीस, अनुच्छेद तेईस, अनुच्छेद चौबीस, अनुच्छेद उनतालीस। इनको आप अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। अब बाल श्रम उन्मूलन के लिए सरकार द्वारा कौन कौन सी पहलें पहल आयोजित की गई हैं या कि कौन कौन सी पहलें की गई हैं। पहला है पेंसिल पेंसिल अभियान। यह क्या है? यह एक पोर्टल है जो कि बाल श्रम को निषेध करता है और बाल श्रम के निषेध को प्रभावी बनाता है। कैसे प्रभावी बनाता है? यह बाल श्रम के पीड़ितों को बचाने और पुनर्वास के लिए एक पोर्टल है। इस पोर्टल पे आप इनसे संबंधित जानकारी दे सकते हैं कि बाल श्रम के पीड़ितों को बचाने, जैसे आपको पता चला कि किस, किसी भी घर में किसी बच्चे के द्वारा श्रम लिया जा रहा है, तो आप इस पोर्टल में उसकी जानकारी दे सकते हैं उनको बचाने संबंधित, और उनके पुनर्वास की व्यवस्था भी इसी पोर्टल के द्वारा की जाएगी। पेंसिल, इसको याद रखिएगा क्योंकि ऐसे टर्म अधिकतर परीक्षा में पूछे जाते हैं। पूछ बोल देगा कि पेंसिल पोर्टल शिक्षा सर्व शिक्षा अभियान से संबंधित है, यह बाल श्रम निषेध से संबंधित है।
बाल श्रम निषेध दूसरा जो पहल की गई है वह बाल श्रम निषेध और विनियमन संशोधन अधिनियम 2016 के द्वारा। यह क्या कहता है कि बच्चों जिनकी उम्र 14 वर्ष से कम है, बच्चों के सभी व्यवसायों में जिनकी उम्र 14 वर्ष से कम है वह सभी व्यवसायों में और किशोरों किशोरों मतलब जो 18 से कम है, को खतरनाक व्यवसायों में नियोजन पर रोक लगाता है। कौन? बाल श्रम निषेध विनियमन संशोधन अधिनियम 2016। इसके द्वारा जो जो लोग 14 वर्ष से कम हैं, 14 से कम हैं, उनको सभी व्यवसायों से प्रतिबंधित किया गया है, किसी भी व्यवसाय में काम नहीं कर सकते। और जो 18 से कम है, 14 से 18 मान लेते हैं, 14 से 18 के बीच में है, उनको खतरनाक खतरनाक व्यवसाय में सम्मिलित नहीं किया जाएगा। अब ये सभी के मतलब जो लोग टीवी वगैरह में जॉब करते हैं, जो उनको जॉब ही तो मानेंगे कि जो बच्चे टीवी में एक्टिंग करते हैं वो क्या व्यवसाय ही तो है, तो उसमें भी इनको प्रतिबंधित किया गया है जनरली चौदह वर्ष से कम के बच्चों को। हालांकि इसमें टीवी वालों को भी प्रतिबंधित नहीं किया गया, लेकिन चर्चा चल रही है कि इनको भी, इनको क्यों ना प्रतिबंधित किया जाए। जब गरीब बच्चों को प्रतिबंधित किया जाता है तो टीवी में अधिकतर अमीर लोगों के बच्चे जॉब करते हैं, इनको क्यों ना प्रतिबंधित किया जाए, ऐसी चर्चा चल रही है, इसको ध्यान में रखिएगा। आज के हमारे टॉपिक यहीं तक थे। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। Thank you for watching.